असलाम लेकम एवरिवान और वेलकम बैक तो हरी मिर्च आज मैं आपको सिखा रही हूँ होम मेड चॉकलेट सॉस की रेसिपी ये रेसिपी बहुत सिंपल और एजी है लेकिन इसका रिजर्ट बिलकुल परफेक्ट है ये चॉकलेट सॉस बहुत जादा येमी है तो चलिए अब रेसिपी को स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले आप एक सॉस पैन ले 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 और उसमें डालने टू टेबल स्पून कोको पाउडर, टू टेबल स्पून शुगर, वन टेबल स्पून कॉन स्टार्च या कॉन फलार और वन कप मिल्क अब इन सब चीजों को हम एक दफा मिक्स कर लेंगे और उसके बाद हम फ्लेम आउन करेंगे और बिल्कुल लो फ्लेम पर इस सॉस को पकाएंगे और मसलसल इसमें चमच चलाते रहेंगे क्योंकि ये सॉस काफी जल्दी थिक हो जाती है तो अगर हम इसमें स्पून नहीं चलाएंगे तो ये खराब हो जाएगी और जैसे ही आपको लगे कि ये सॉस थिक होना स्टार्ट हो गई है तो उसके बाद सिर्फ आपने एक मिनट के लिए इसे और पकाना है और एक मिनट के बाद आप इसे चूले से उतार ले और उसके बाद आप इसमें एड़ कर दें वन टेबिल स्पून बटर आप यहां पे अंसॉल्टेड यां सॉल्टेड कोई भी बटर यूज़ कर सकते हैं अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग और बटर एड़ करने के बाद इसे एक दफा सिफ मिक्स कर ले और उसके बाद यह सॉस बिलकर रेड़ी है अगर आपको लगे कि आपकी सॉस अभी थिन है तो आप उसे एक मिनट के लिए और पका लें वो थिक हो जाएगी और अगर आपको लगे कि ज़्यादा थिक हो गई है तो आप उसमें वन टू टू टेबल स्पून मिल्क के एड़ कर लें तो वो ठीक हो जाएगी इसी तरह की और मज़दार रेसिपी देखने के लिए आप मेरे चैनल को सबस्क्राइब कर लें और बेल आइकन भी प्रेस कर लें मैं आप से मिलूंगी अपनी अगली वीडियो में एक क्विक एजी और मज़दार रेसिपी के साथ तब तक के लिए अलाहाफिज